हेलो फ्रेंद्स वेलकम टो मार्ट गैलरी तो वीडियो को स्टाट करते हैं विना टाइम वेस्ट की आज मैं आपको कुछ नया और अलग से खाने वाली हूँ सब यह साची ब्लाउज की कटिंग एंस्टिचिंग जो की इस तेम बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है तो आप मेरे स्क्रिन पर देख सकते हैं इसके फिटिंग कितनी ही अच्छी आई है कहीं पर भी एक क्रेज जोल कुछ भी नहीं दिख रहा है इसका बैक साड़ भी आप देख सकते हैं कितना ही फिट बैठा है जबकि इसमें डोरी भी नहीं लगी है और यह डीपनेक है बट इसका करते हैं आप का लगी लिएंगे रसी अब यहां पर अपना शेका करणें मारचिंग अभी होने अफ McMahon कर लिया है आपका है भी मेरा जितना होगा उतने पर मंग कर लेना है क। अब यहां से मैं अपने नेक का भी मार्किंग कर लूंगी तो मैं यहां पर अपना 12 इंची नेक रख रही हूँ आप 13 इंची या उससे भी कम जितना आपको चाहिए कम जाधा कर सकते हैं ठीक है अब यहां से में अपने आर्मोल की भी मार्किंग कर लेंगे तो आर्मोल मैं ल करेंगे तो चेस्ट है हमारा 42 इंचिस का तो उसका चौथा हिस्सा होता है साड़े 10 इंची बट हम यहां पे 10 इंची पे ही मार्किंग करेंगे क्योंकि जब हम डीपनेक बनाते हैं तो हमें हाफ इंची एक साइस कम पे लगाना होता है अगर 42 है तो 40 ही लेंगे 40 है तो 38 है देखिए अगर आपको चौथा हिस्सा नहीं निकालना आता है तो आपको इस तरीके से मेजर्मेंट करके फोल्ड करके मेजर्मेंट को चौथा हिस्सा निकालना है अब हमारा जो वेस्ट है वो है 36 इंचिस का तो उसमें मैं यहां पे 9 इंची लोंगी उसमें प्लस 1 अपना सिलाई मार्जिन लेंगे अब दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे और सिधी लाइन किस देंगे इस तरीके से अब हम अपने आर्मोल की आर्मोल का शेप देंगे तो यह हमारा बैक पार्ट है यहां पे आपको देवर इंची पे माग करना है और इस तरीके से दोनों का मिदल निकालके और हमें शेप देना है है यां से आपको आप इंची नीची की तरफ डाउन करना है। उससे हमारे फुटिंग अच्छी आती है अब आगे की तरफ हम हाफ इंची डाउन कर देंगे क्योंकि हमारा डीपनेक है देखिए इस तरीके से अब यहां से भी आपको half inch उपर की तरफ इस तरीके से cross line दे देनी है जिब हमरा deep neck अगे से हम half inch लेते हैं तो यहां से भी footing के साथ भी आपको half inch लेना है ठेके इससे हमारी Marking हो गये तो अब हम अपने बैक पार्ट को कट करके निकाल लेंगे अब इसमें हमें और कोई भी चैंजिस नहीं करना है तो यहां पर हमारा बैक पार्ट रड़ी हो गया है अभी जो अब हमने हाफ इंची उपर की तरफ लिया है उसे हम कट करके नहीं नीकालेंगे पहले हम फिर हम उससे कट करके निकालेंगे ठीक है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे और वीडियो देखने और सीखने के लिए अब हम अपने फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे तो फ्रंट पार्ट की कटिंग के लिए हम डारे कपड़े पे कट नहीं करेंगे हम सबसे पहले पेपर पे कटिंग करेंगे क्योंकि उससे बढ़ाना भी होता है अगर आपका आस्तर बढ़ा है तो आप डारे भी कटिंग कर सकते हैं उस पे ही बढ़ाने के लिए बढ़ उससे कपड़ा बहुत वेस्ट होता है इसलिए पहले आपको पेपर पे कट कर लेना है फिर कपड़े पे रखके बढ़ाना है ठीक है तो यहां सबसे पहले हम हाफ इंची एक्स्ट्रा ले लेंगे देखे इस तरीके से लाइन को स अब हमें अपने इस तरीके से बैक पार्ट को रखना है और जैसा हमारा बैक पार्ट है आज इस तरीके से ड्रॉव कर लेना है इसके बाद में हमने जो हाफ इंची एक्स्रा नीची की साड़ रखा था उसे हमें कट कर देना है देखिए इस तरीके से और हमें नेक को भी कट करके निकाल लेना है अपने देखिए इस तरीके से अब यहां पर हम अपने बैक साइट के टक्स का भी जो है मारकिंग कर लेंगे देखिए यहां पर इस तरीके से हमें टक्स की मारकिंग लेनी है अब हम इसे side में रखके अपने आगे की front part का marking करेंगे तो सबसे पहले हमें अपने armhole को half inch down करना है क्योंकि हमारा front part है तो front part में एक inch पर ही armhole हमें लिया जाता है इस तरीके से आपको half inch down करके ले लेना है देखिए राइन को सीधा करके अब यहां से हम 2 inch extra बढ़ा लेंगे यहां से हम half inch extra बढ़ा लेंगे क्योंकि हम यहां पर टक्स देंगे आगे की side में तो उसके लिए हमें बढ़ा लेना है 2 inch extra और armhole की side से half inch extra यहां से देखिए हम marking कर लेंगे ताकि हमारा back part और front part fitting के side से एक बराबर रहे ठीक है अब हम सारी marking जब कर लेंगे तो उसे उस लाइन पर ही मिलाएंगे अब यहां से आपको अपना neck का length ले रहेना है जितना भी length आपको चाहिए देखिए मैंने यहां पर 6 inches लिया है आप इसे और जाधा भी ले सकते हैं 7-8 inches तक में भी हम front open बरा रहे हैं ज्यादा तर सब्स आची व्लाज मा पैक नेक में बनता है तो हम काफी लंबा neck रखते हैं इसका पर मैं यहां पर open neck में बना रहे हूं तो यहां पर मैंने 6 inches लिया है और यहां पर मैंने 5 शेप दिया है आप उपने choice के according कोई भी शेप दे सकते हैं पर ज्यादा तर इसमें 5 नेखी चलता है अब यहां से हमें अपना chest का जो length है वो ले लेना है जितना भी हमारा chest है उसमें plus 1 inch करके हमें ले लेना है देखिए यहां से नीचे 2 inch हमें down जाना है और एक cd line की से नहीं है इस तरीके से अब यहां से भी हम अपने chest का दस्वा भाग ले लेंगे इस side से हमें chest का दस्वा भाग लेना है उपर से हमें chest plus 1 inch करके marking करनी है अब यहां से मैंने आगी side से half inch extra लिया है और उस side से हमें 2 inch extra लेना है टोटल 2 inch का हमारा tux ready होगा देखिए इस तरीके से निशान बना लेना है हमें तो यहां पर मैंने tux की marking कर लिए अब यह जो हमारा length है जितना होगा उतने पर ही आपको round में हमें निशान देना है इस तरीके से जितना हमारा tux का line आ रहा है उतना ही जैसे measure करते हुए हमें इस तरीके से shape देना है round neck पे अब यहां पर आप चाहें तो half inch टक्स दे सकते हैं यह नहीं भी दे सकते हैं यह optional है बट मैं यहां पर दे रहे हूं ताकि यह हमारा full burst size है इसके लिए अगर छोटे size में आप नहीं भी देंगे तो भी चलेगा यहां से जो हमारा जितना हमारा chest है margin को छोड़ते हुए उससे हमें अंदर आना है half inch और इस तरीके से आपको round shape दे देना है अब अगें एक inch आपको अंदर आना है दुश्रा shape देने के लिए इस तरीके से देखे एक inch अंदर आके बापस आपको एक और shape तो आप देख सकते हैं यहां पर हमार टॉक्स के साइट से मिला देना है सीधी लाइन कीजिए अब हम इसकी cutting करके निकाल लेंगे तो यह हमारा front part है अब जो भी extra बढ़ाना है इसको हम अपने कपड़े पे main fabric पे बढ़ा के लेंगे देखे इसलिए कहते हैं पहले paper पे cut करो या फिर आपका अस्तर का कपड़ा ज सकते हैं बट इसमें अभी हमें और बढ़ाना होता है इसलिए पहले paper पे मैंने cutting किया है तो आप आप देखिए आगे हम किस में हमें कितना margin लेना है क्या क्या किस तरीकी से बढ़ाना है ठीक है कि इस तरीके से यहां पे सब मैंने cutting करके निकाल लेना है यहां पर हम अपने neck की भी cutting कर लेंगे neck आप अपने choice के according किसी भी तरीकी का दे सकते बट सब्स आची में ज्यादा तर पान शेप या श्वेटाट नेकी अच्छा लगता है ठीक है तो अब देखिए सबसे पहले हम अपने tux को यहां पर close करेंगे देखिए इस तरीके से आप कट करके उसे चपका सकते हैं या फिर इस तरीके से close करके टाचनी भी इस पर लगा सकते हैं अब यहां पर हम अपने कमर की marking कर लेंगे तो जो भी हमारा कमर है प्लस उसमें 2 inches एक्स्रा लेना है और बाकी का एक्स हमारा इसलिए आ रहा है क्योंकि पीछे के साइड में हम एक इंची अपना टक्स का लेते हैं आगे के साइड में हमें वह नहीं लेना है तो वह हम टक्स को close करने के बाद निकालेंगे ठीक है अब देखिए यहां पर इस तरीके से close कर दूंगी इसे कट करके निकालना है यह यहां पर भी टाचनी लगाना यहां ग्लू से चिपका भी सकते हैं अब देखिए यहां पर जो ठाओ अपार्ड दिख रहा है उसे हमें इस तरीके से शेप दे देना है ठीक है बस इतना चेंजिस करना है अब जो भी आगे चेंजिस होगा वह हम कपड़े पे करेंगे अब अस्तर को आपको ले लेना और इस तरीके से रख लेना है आपको और सबको वन बाइवन करके रखना है आप यहांपर देखिए कि क्या क्या चेंजिस आपको करना है तो सब जगह पे पहले आपको कपड़े को रख के देख लेना है आपका कपड़ा कहां पर एडजेस्ट हो रहा है उसके बाद में ही आपको निशान लगाना है तो यहां पर मैंने अपने बेल्ट के पाट को रख दिया है इस तरीके से देखे इसमें क्या चेंजिस करना है यह पर इस तरीके से उठाते हुए आपको round shape देना है जो जुखावा मतलब कोना उसमें निकला है वैसा shape नहीं देना है ठोड़ा सा उठाके अच्छे से हमें proper round shape देना है, ठीक है अब अपने इस पार्ट को अब हम जैसा है वैसा का वैसा ड्रॉव कर लेंगे सबसे पहले दिखिए इस तरीके से आपको अब यहां पर हमें हाफ इंची मार्जिन लेना है लेकिन सिर्फ नीचे के साइड से बाकी कहीं पर भी हमें कुछ भी चेंज नहीं करना है देखिए मैंने यहां पर इसो ड्रॉव कर लिया है यहां हटा देंगे तो नीचे के साइड में सिर्फ हाफ इंची एक्स्ट्रा लेना है हमारा सिलाई मार्जिन का देखिए बिल्कुल इस तरीके से अब यहां पर देखिए मैंने इसेंड पार्ट को भी ले लिया है मैं नहीं पर का में ह бесп Gabra double को बिल्क गहल कर दिया दा वहां पर एक्स्ट्रा eftाइं में शेप में नहीं देना है ठीक है आप इसमें हमें ढोले हैंगे औल अग्रीज से ढलrh थे से आनगई जुप करे इंचे कह सेकंड पार्थ पार्थ ऊसक्राथ में नहीं की रखते हुए और सिधा लाइन खीच लेएंगे अब अब हम इन सब पार्थ की निकाल लेंगे इस तरहिखे से विद्क नैंटों कापड़े में SIM अब हम अपने स्लिप्स की कटिंग करेंगे जो अपनी एक्षा बचा हुआ का पीस है तो स्लिप्स की कटिंग होती है हमारी 4 फोल्ड में तो इस तरहिखे से कपड़े को फब्सकर ना है आपको दिखिए और हमें sleeves की cutting करनी है तो आपका जो भी length है प्लस वन इंची करके आपको लेना है तो तयार है मेरा 4 इंची उसमें प्लस वन इंची करके में लूगी तो यह हमारा होगा 5 इंची का अब यहां पर डेवड इंची नीचे आना है आपको और इस तरीके से शिदी लाइन कीचनी है और यहां पर अपने chest का जो भी mark major है económique a band顯ya क्लाने चेस्ति प्लस टू इंची हमें margin का लेना है और इस तरीके से शिदी देना है जो भी हमारा चेस्ट है बास उसमें आपको इसमेंग करके हमें निशान लगा के इस तरीके से से Сер दिएना है देखिए अब निच्ची के साइड से जो भी हमारे स्लीफ के फिटिंग है वो लेना है आपको प्लस उसमें दो इंची करना है और इस तरीके से हमें मिला देना है अब इसे कट करके निकाल लेंगे देखिए आप इंची का जो हम आगे के साइड कर देते हैं वो हम स्टिचिंग के टाइम पर देंगे इसलिए क्योंकि कभी कभी सीलाई के टाइम पर हम दोनों ही एक साइड ही सील देते हैं इसलिए आपको उसे सीलाई के टाइम पर ही देना है ठीक है अब इन सब को हम अपने म यहां सरी हो रखेंगे और कट करके निकाल लेंगे दिस तरीके से कि यहां से अपना स्लीव मैं निकान लोंगे पहले कपड़े को कट करने से पहले आपको सारे पार्ट को रखके एक बार चेक करना है फिर ही कट करना है कि आपका सारा कपड़ा कहां कहां एडजेस्ट हो रहा है ठीक है कि हम इसकी स्टिचिंग करेंगे तो यहां पर मैंने अपने सारे पाउट को ले लिया देखो यह हमारा स्लेव से यह हमारा बैल्ट का पाउट है देखे और यह हमारा इस तरीके से मैंने ले लिया है इसे और यह हमारा second part है मैंने इन सब को चिपका करके cut कर लिया है आप चाहे तो सिलाई भी लगा सकते बट मैंने उसे simply चिपकाक दिया है देखिए तो सबसे पहले मैंने इसको पूरा नहीं चिपकाया है यहाँ पर मैंने main कपडा जो है उसको front part पर neck को चिपका दिया है क्योंकि हम इसे पलटने वाले है तो यहाँ पर सिफ मैंने neck को चिपकाया है और इस तरीके से उस पर सिलाई लगाना है आप निशान लगा के भी सिलाई लगा सकते या direct भी लगा सकते मैंने यहां पर निशान लगा के सिलाई लगा रही है, ताकि आपको समझ में आए अच्छे से, अब यहां से आपको उपर दाप सिलाई दे देनी है, देखिए इस तरीके से, निक को मैंने यहां पर पलटा लिया है, आप चाहे तो यहां पर पलटने के बदले में कीछा सकते मैंने चिपका कर के एकस्टा जो भी कप्ड़ा है उसे कट गर दिया है अब इसमें हम अब इको अपने सेकेंड पर्ट को अटाइच करेंगे इस तरीके से अब वीडियो में धेक सकते हैं अफ इंची के 2 तरीका exercise कहाव एक भाब को आपको खीचना नहीं है दोनों ह अब ने सिप्रूम को भी स्टीच कर लिया है कि अब जसे मैं अपने को स्टीच करेंगे थो है कि यहां पर मैंने अपना बेल्ट का कपड़ा ले लिया है किसी है इस तरह की से आपको दोनों सॉख लेगे है मैं कपड़ी हॉप को आप चाहें तो उपर के साइट दाप सिलाई भी लगा सकते हैं और डारिक भी ऐसे सेल सकते हैं देखिए मैं यहाँ पर डारिक सेल रही हूँ आप चाहें तो पहले दाप सिलाई लगा ले अब यहाँ पर आपको कपड़े को एड्जिस करते हुए हाफ इंची के डिस्टेंस पर आपको इस तरीकी से रखना है अपने अपर पार्ट पर पर और इस तरीकी से सिलाय लगानी है घाई मत कर रिएगा कपड़ी को एड्जस करते हुए आच्छे से सिलाी लगाना है के लिए पर मैंने अट्याच कर लिया हैं तो यह मा रप्रंट फ्रन पार्ट भी डेडिया उचुका है तो इसी तरीकी से आपको सेकंडी पार्ट को भी अट्याच कर लेना है कि अब यहां पर हम अपने होक पत्टी और काच पत्टी बना लेंगे भी है कि इस तरीकंचे से हमाँ अपनी नाह second बछा रहे हूं से आफन बना लेनी है मैं असतर के ख़गे से बसनाथ हैं बचाने हैं तो सहोरे एसके वाज़े से मैं असथ्तर मेले कपड़े से बचा रहा है हो हा lot हम बना रहे हो अगर आपके पास में फाइब्रिक है तो उसमें आपको में फाइब्रिक को भी अटाइच करना है इस तरीके से मैंने दोनों भी पट्टिया रेडी कर लेनी है मैं थोड़ा स्पीड में बता रहे हैं ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो जाए आई होप कि आप लोगों को हुप पट्टी और काच पट्टी तो बनानी आती होगी अगर नहीं आती है तो आप मेरे और वीडियो में देख सकते हैं जिसमें मैंने एक्स्ट्रें किया है द यहां पर मैं जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे कट करके निकाल दूंगी देखिए आप यहां पर देख सकते हैं मैंने अटाइच कर लिया है अपने शोल्डर को यह सब हमारी नॉर्मल स्टिचे से आप मेरे दूसरी वीडियो में देख सकते हैं जिसमें मैंने डीटेल आप बनाते हैं मेक्शोर करें कि वह आपका सेंटर में आना चाहिए शोल्डर के एकदम नहीं तो फिर पहने के बाद में अच्छा नहीं दिखेगा अब यहां से फोल्ड करना है आपको बैक पार्ट को और जो भी आपका फिटिंग लाइन है उसका मेजर्मेंट लगा लेन हैं अगर आपको फिटिंग करना हुकाई पट्टी काश पट्टी इसमें नहीं समझ में आया होगर आपको नहीं आता है तो आप मेरी दूसरी वीडियो में देख सकते हैं वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैंने थोड़ा फटा-फट बता दिया है मेन है हमारा कटोरी सब्यचाची का उसको समझ में आना चाहिए बाकी की सिलाई आप मेरे दूसरी वीडियो से भी सीख सकते हैं तो यहां पर देखिए हमारा फाइनल लुक हमारी सिलाई इदम कट्टू कट बराबर आई है यहां पर मैंने इसमें फुटिंग लगा लिया है देख सकते हैं आप